नमस्कार दोस्तों, आप सभी को ओम शांति। आज का विजय मंत्र है, आसमान में मत ढूंढो अपने सपनों को, मंजिल को पाने के लिए ज़मीन भी ज़रूरी है। हौसलों से कदम को बढ़ाते रहो, मिटा दो उसे जो मजबूरी हो, दूर नहीं मंजिल तुम्हारे में, बस अपने प्रयास कभी कम न होने दो। मित्रों हो, जीवन के अंदर आप सभी जहाँ भी जिस भी फील्ड में हो, एक बात को हमेशा ध्यान में रखना, जो भी आप सपने देखते हो उन सपनों को नींद में नहीं देखो। अब्दुल कलाम जी ने कहा था कि सपने वो नहीं होते हैं कि जो नींद में देखे जाते हैं, सपने वो होते हैं कि जो आपकी नींद फिटा देते हैं। जीवन के अंदर आज जिन्होंने भी अपने जीवन को साकार किया है, सफलता के शिखर को छुआ है, उन्होंने सिर्फ कल्पना ही नहीं की, बल्कि उन कल्पनाओं को साकार करने के लिए जी जान से मेहनत की, जी तोड़ के उस क्षेत्र में सौ परसेंट देने का प्रयास किया और उसी के फलस्वरूप आज आपके सामने वो सफलता के शिखर पर पहुँचे हुए हैं। जीवन में उन्होंने जो विजय आज प्राप्त किया हुआ है, ऐसा ही नहीं उनके सामने समस्या नहीं आई, समस्या आई, लेकिन उन्होंने उन समस्याओं को पार करके अपने पैर को ज़मीन पर भी रखा। इसका अर्थ ये है कि सफलता मिलने के बाद अगर व्यक्ति विनम्र बन जाता है तो वो है उसकी सच्ची सच्ची सफलता। सच्चा सफलता का आनंद वही व्यक्ति ले पाता है कि सफलता मिलने के बाद उसके पैर ज़मीन पर होते हैं, अर्थात वो उतना विनम्र और शांत हो जाता है। यही उसकी महानता होती है। अगर सफलता मिलने के बाद व्यक्ति के अंदर अहंकार उपजता है, उसका वो दुरुपयोग करने लगता है, तो उसका पतन होने लग जाता है। और ये बहुत ज़रूरी होता है जीवन के अंदर कि कभी भी जब भी आप जीवन के अंदर मंजिल को प्राप्त करने तक आगे बढ़ते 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 अगर कोई रुकावट भी आ जाती है तो उन रुकावटों को दूर करके अपने प्रयासों को कभी भी कम नहीं करना, तो वो प्रयास एक दिन आपको मंजिल तक निश्चित ले जाएंगे। उसके लिए कितनी भी मेहनत करनी पड़ी, कोई भी आपकी मजबूरी हो तो वो मजबूरी को आप ताकत बनाओ, उसमें मजबूती लाओ, उसको वैल्यूज़ में ले लो, तो निश्चित आप अपने सपनों को साकार कर पाएंगे। Thank you, all the best. आप सबको ओम शांति।